हेलो बच्चों बच्चों आप सभी का मेरे चैनल पर स्वागत है। मैं आज आपको एट्थ चैप्टर नीलू के प्रश्न उत्तर समझा रही हूँ। आपको मेरे चैनल पर आपकी बुक के दूसरे चैप्टर के वीडियो भी मिल जाएंगे, आप प्ले लिस्ट पे जाकर देख सकते हो। तो चलो मैं शुरू करती हूँ। मौखिक का फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, क लूसी कौन थी? इसका आंसर देखिए, लूसी अल्सेशियन जाति की थी, जो लेखिका के अनुसार सामान्य कुत्तों से भिन्न थी। भिन्न मतलब अलग थी। सेकंड क्वेश्चन देखिए, ख लूसी गांव के लोगों की मदद किस प्रकार करती थी? इसका आंसर देखिए, लूसी के गले में गांव के लोग रुपये और सामग्री की सूची के साथ एक बड़ा थैला, थैला मतलब बैग या चादर बांधकर सामान लाने भेज देते थे, जिसे वह बर्फीला रास्ता पार करते हुए दुकान से ले आती थी। थर्ड क्वेश्चन देखिए, नीलू के बैठने का स्थान कौन सा था? इसका आंसर देखिए, नीलू के बैठने का स्थान घर का बाहरी बरामदा था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, लूसी की मैत्री किसके साथ हुई? तो इसका आंसर देखिए, लूसी की मैत्री एक भौटिया कुत्ते के साथ हुई थी, जो पर्वतीय गांव से बर्फ में भटकता हुआ दुकान पर आ गया था, जहां से लूसी सामान लेती थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, लूसी के बच्चे का लालन पालन किसने किया? तो इसका आंसर देखिए, लूसी के बच्चे का लालन पालन लेखिका ने बड़े प्यार और दुलार से किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, लूसी का अंत किस प्रकार हुआ? तो इसका आंसर देखिए, लूसी एक दिन संध्या के झुटपुटे में घर से निकलकर गई तो लकड़बग्घे का आहार बन गई, वह फिर लौटकर न आ सकी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नीलू को निमोनिया कैसे हुआ? इसका आंसर देखिए, नीलू को निमोनिया सर्दी लगने से उस समय हुआ जब एक रात खरगोश बिल खोदते खोदते पड़ोस के दूसरे कंपाउंड में जा निकले, जहां बिल्ले ने उन्हें अपना आहार बना लिया। आहार मतलब खाना। नीलू बाकी खरगोशों को इस संकट से, संकट मतलब प्रॉब्लम से बचाने के लिए पूरी रात सुरंग के द्वार पर पहरा देता रहा, जिस कारण उसे निमोनिया हो गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, लेखिका ने नीलू के रूप का गुणगान किस प्रकार किया है? इसका आंसर देखिए, लेखिका ने नीलू के रूप का गुणगान करते हुए कहा है कि उसका रंग धूप छाई था, कानों की चौड़ाई और निकोलेपन में नवीनता थी, सिर बड़ा चौड़ा और लंबोतरा पर सुडौल।
पूंछ अल्सेशियन कुत्तों की पूंछ के समान सघन रोमों से युक्त, ऊपर की ओर मुड़ी कुंडलीदार थी। पैर लंबे, मजबूत मजबूत, आंखें गोल और उनका रंग शहद के रंग के समान था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, लेखिका के बीमार होने पर नीलू ने क्या किया? तो इसका आंसर देखिए, लेखिका के बीमार होने पर नीलू ने खाना पीना छोड़ दिया और उदास रहने लगा। तीन दिन तक कुछ ना खाया ना पिया। तब डॉक्टर से अनुमति लेकर, अनुमति मतलब परमिशन लेकर उसे अस्पताल लाया गया, जहां उसने लेखिका का चा, लेखिका का चारों ओर घूमकर निरीक्षण किया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नीलू ने खरगोशों को संकट से कैसे बचाया? इसका आंसर देखिए, नीलू ने खरगोशों को सुरंग बनाकर पड़ोस के कंपाउंड में जाते हुए देखा, जहां एक बिल्ला उन्हें अपना शिकार बना रहा था। तब उसने पहले बिल्ले को भगाया, फिर रात भर ओस में स्वयं सुरंग के द्वार पर खड़ा रहा और खरगोशों की रखवाली करता रहा। लास्ट क्वेश्चन देखिए, नीलू में कौन-कौन से मानवीय गुण थे? तो इसका आंसर देखिए, नीलू में ध्वनि ज्ञान, पशु पक्षियों के प्रति दया व प्रेम भाव, पक्षियों के कक्ष में निरीक्षण करना, रूठना आदि मानवीय गुण थे। वह पक्षियों के बच्चों की देखभाल करता, उनके घोंसलों से गिरने पर उन्हें दोबारा घोंसले में रखवाता, सबके सो जाने पर पहरेदारी करता। आशा करती हूँ कि आपको सारे question answer समझ में आ गए होंगे। धन्यवाद।